मोदी सरकार एक तानाशाही सरकार है जो ईडी और सीबीआई का दुरुपयोग कर रही है। ईडी की हर एक नोटिस की जवाब भाई arvind kejriwal की जी के द्वारा दी जा रही है। माननीय न्यायालय का जैसा भी आदेश होगा 15 मार्च को भाई arvind kejriwal जी कोर्ट में उपस्थित रहेंगे। हमारे भाई arvind kejriwal जी और कांग्रेस के जो राहुल गांधी जी के द्वारा आपस में कई सारी औपचारिक बातें हो चुकी हैं कई राउंड की।
एक सवाल है, आप हैं आम आदमी पार्टी के रोहतास जिला प्रभारी हेमंत पटेल जी हैं, तो कहने का मतलब है कि ईडी और सीबीआई के सम्मन से arvind kejriwal जी क्यों भाग रहे हैं?
ये प्रश्न बहुत अच्छा है। सबसे पहले मैं बाबा दर्शन की तरफ से आपको लाइव जो बात ट्रांसफ़र कर रहे हैं समाज में लोगों को प्रसारित करने के लिए, आपको बहुत बहुत धन्यवाद है। ये प्रश्न बहुत अच्छा है। ये बिल्कुल र्यूमर फैलाया जा रहा है, प्रोपगंडा किया जा रहा है। भाई arvind kejriwal जी अभी पिछले सीबीआई के द्वारा आठ महीने पहले नोटिस पे बुलाया गया था, तो भाई arvind kejriwal जी वहां पर गए हुए थे। और रही बात ईडी की नोटिस आने की, तो नीट ईडी की हर एक नोटिस की जवाब भाई arvind kejriwal की जी के द्वारा दी जा रही है। ईडी के द्वारा कोर्ट में ईडी के द्वारा कोर्ट में बोला गया कि kejriwal जी उपस्थित नहीं हो रहे हैं, तो जब ईडी खुद कोर्ट में चली गई है इस बात की आशा लगा के कि kejriwal जी नहीं आ रहे हैं और अब मामला कोर्ट में चला गया है, तो फिर ईडी का दोबारा सम्मन, फिर दो दिन के बाद सम्मन देना तो ये मैंने उचित नहीं है, इसलिए वो उसको इग्नोर करते हैं, उसका ध्यान नहीं देते हैं। और कोई ऐसी बात नहीं है कि माननीय न्यायालय का जैसा भी आदेश होगा 15 मार्च को भाई arvind kejriwal जी कोर्ट में उपस्थित रहेंगे। हमारे माननीय kejriwal जी कोर्ट का पालन करते हैं, कोर्ट के बातों का पालन करते हैं। और वो सुप्रीम कोर्ट, वो सुप्रीम कोर्ट जो हमारी लोकतंत्र की अभी चंडीगढ़ के जो चुनाव हुए, जिस तरह से बीजेपी ने धांधली किया, 35 वोट में 20 वोट पार्टी आ, इंडिया गठबंधन के पास थी और 16 बीजेपी के पास थी, जिसमें 8 वोट चोरी कर लिया गया। अगर मैं धन्यवाद करता हूं सुप्रीम कोर्ट न्यायालय को, जो लोकतंत्र की हत्या जो हो रही है वर्तमान सरकार के द्वारा, उसको सुप्रीम कोर्ट ने बचाए रखा है। मैं उनका धन्यवाद करता हूं।
दूसरा सवाल है कि इंडिया गठबंधन कहाँ तक कामयाब रहेगा?
इंडिया गठबंधन जो है न हो, इसके लिए हमारे वर्तमान केंद्र सरकार मोदी बीजेपी के तरफ से पूरी कोशिश की जा रही है कि इंडिया गठबंधन में अगर arvind kejriwal जी आते हैं तो हमें हम जो है प्रभावित होंगे। ये एक बहुत दुर्भाग्य की बात है कि पहले जैसे कोई सामने कोई एक प्रतिस्पर्धा देने के लिए आपको कोई खड़ा होता था तो लोग उसको चैलेंज को लेते थे, लेकिन आज आज क्या हो रहा है समाज में कि सामने वाले जो प्रतिस्पर्धा करता है उसको पूरी तरह से फील्ड से ही हटाने का कार्य किया जा रहा है वर्तमान सरकार के द्वारा। तो ये उनका डर है कि कहीं kejriwal जी अगर इंडिया गठबंधन के साथ आते हैं तो जो सच्चाई है, जो चंडीगढ़ में हमारे द्वारा बीजेपी के द्वारा किया गया है, इसको उजागर करेंगे, जन जन तक इसकी बात पहुंचेगी और हमें इससे काफ़ी नुकसान पहुंचाना पड़ेगा। मैं मैं अपने पार्टी की सरकार नहीं बना पाऊंगा, इस बात का डर सता रहा है। और लेकिन हमारे भाई arvind kejriwal जी और कांग्रेस के जो राहुल गांधी जी के द्वारा आपस में कई सारी औपचारिक बातें हो चुकी हैं कई राउंड की, और इसके क्रम में पांच स्टेट में गठबंधन हो भी चुके हैं और बाकी अभी समय के साथ में और भी चर्चाएं चल रही हैं। हम लोग का इंडिया गठबंधन पूरी जोर से चल रहा है।
arvind kejriwal जी जेल चले जाएंगे तो आप लोग क्या करेंगे?
arvind kejriwal जी का जेल जाना कोई आश्चर्यजनक बात नहीं हो सकता है, क्योंकि ये हमारी मोदी सरकार की फितरत में है। अभी-अभी जब इलेक्शन होता है, ये ED और सीबीआई पिछले पाँच साल से दस साल से बैठी रहती हैं। ऐन वक्त जब इलेक्शन का वक्त होता है तो ED और सीबीआई को पूरी तरह से टाइट कर दिया जाता है, जिसका जीता जागता एग्जाम्पल आप देख रहे होंगे कि झारखंड में हेमंत सोरेन जी को ED के चंगुल में लेकर और उनको जेल में डाल दिया गया, गठबंधन की कड़ी को कमजोर करने का कार्य किया गया। उसी तरह से भाई arvind kejriwal जी को अगर ये अंदर करना चाह रहे हैं तो अंदर अगर कर देते हैं तो हम पूरे देश में, पूरे देश की जनता और भी मजबूती के साथ जागरूक हो जाएगी और ये सिद्ध हो जाएगा कि मोदी सरकार एक तानाशाही सरकार है जो ED और सीबीआई का दुरुपयोग कर रही है, और इससे हम लोगों का मनोबल और सौ गुना बढ़ेगा और हम लोग सौ गुना ताकत के साथ में पूरे प्रदेश और के, केंद्र में, पूरे स्टेट में हम लोग जोर शोर से मैं भी kejriwal अभियान के तहत में हम सब लोग kejriwal का एक सेकेंड रूप खड़ा हो जाएंगे और हम लोग बीजेपी को टक्कर देंगे और आम आदमी पार्टी की तरफ से लोगों का विश्वास जीतेंगे।
बताइए कि दिल्ली में इंडिया अलायंस ने जो कैंडिडेट दिया है आपका, वो कितना बेहतर है, सटीक है?
दिल्ली में इंडिया अलायंस गठबंधन में हमारे आम आदमी पार्टी से चार प्रत्याशी उतारे गए हैं और कांग्रेस से तीन प्रत्याशी उतारे गए हैं। हमारे <clears throat> हरियाणा से एक प्रत्याशी हैं कुरुक्षेत्र से, और आपको पंजाब से तेरह सीट पर हमारी पार्टी लड़ रही है इंडिया अलायंस के थ्रू। असम में हमारे तीन प्रत्याशी हैं, गुजरात में दो प्रत्याशी हैं।
दिल्ली में चार लोकसभा सीट से हमारे प्रत्याशी हैं, जो हमारे पूर्वी दिल्ली, नई नई दिल्ली से सोमनाथ भारती जी हैं, साउथ दिल्ली से सही राम पहलवान जी हैं, पश्चिमी दिल्ली से महाबल मिश्रा जी हैं और पूर्वी दिल्ली से कुलदीप कुमार जी हैं। कुल कुलदीप कुमार जी जिस सीट पूर्वी दिल्ली से हैं वो जनरल सीट है और कुलदीप कुमार जी एक एससी कैंडिडेट हैं और ये दलित समाज से आते हैं और हमारी पार्टी जाति विशेष पर ये नहीं चुनाव लड़ाती है। हमारी पार्टी ये एक ऐसी पार्टी है जो लोगों की शिक्षा व्यवस्था को देखते हुए जो जैसा है उसके अनुसार पार्टी वहाँ खड़ा करती है। और ये दिल्ली में ये ऐसा बहुत कम ही ऐसा हुआ है कि जनरल सीट से एससी समाज के कैंडिडेट को उतारा जा रहा है। दिल्ली में जो कुलदीप जी हैं, पहले एक सफाई कर्मचारी थे, उनके बाद वहाँ से पार्षद हुए, पार्षद के बाद आज विधायक होते हुए आज उनको लोकसभा सीट से उतारा गया है। ये बहुत अच्छी खबर है हम लोग के लिए और हर एक स्टेट में, पूरे इंडिया में अच्छी खबर है कि एक जनरल सीट पर भी एससी समाज के लोग को उतारा जा सकता है। ये ये आम आदमी पार्टी ने ये अच्छी पहल की है। और वहाँ से पश्चिमी दिल्ली से महाबल मिश्रा जी हैं। महाबल मिश्रा जी एक सुलझे हुए व्यक्ति हैं और वो भी एक दो बार के सांसद हैं, मैं पूर्व पार्षद हैं। ये लोग इतने वहाँ के पूर्वी पश्चिमी दिल्ली से महाबल मिश्रा जी वो समाज में बहुत अच्छी तरह उनकी पकड़ है। वहाँ के लोगों की इतना सेवा करते हैं कि आज उनको आम आदमी पार्टी महाबल मिश्रा जी को लोकसभा सीट टिकट दी हुई है।
केंद्र सरकार यानी मोदी सरकार अपने विपक्षी पार्टियों को इतना डरा क्यों रही है?
आ, <clears throat> सबसे पहले BABA DARSHAN NEWS के माध्यम से आपको सर बहुत बहुत धन्यवाद कि आज हम लोग जिला प्रभारी रोहतास जिला प्रभारी हेमंत पटेल जी के नेतृत्व में प्रेस रिलीज हो रही है। और आपके सवाल के सर जवाब ये है कि आप सवाल किया बहुत अच्छा कि विपक्षी पार्टियों को, क्षेत्रीय पार्टियों को केंद्र सरकार दबाव की रही है।
तो सर दबाना उसकी लाजमी है, क्योंकि वो ये तो सोच रहे कि ईमानदारी से और रियलिटी वोटिंग करा के हम जीत नहीं सकते हैं। इसलिए सारे पूरे देश के जितने भी स्टेट हैं और जिस जिस स्टेट में जिन जिन नेताओं से उसको डर लग रहा है, डर सता रहा है कि ये हमारा वोट बैंक बिल्कुल बिगाड़ देंगे, तो उनके आवाज़ को दबाने के लिए कहीं ना कहीं अपना जो दो भाई है, सीबीआई और ईडी, सीबीआई और ईडी जो बीजेपी के भाई हैं, उनको छोड़ दे रही हैं। और जिन भाइयों को वो जहाँ पे जा रही हैं और जिनको डर सता रहा है वो अपने बीजेपी में शामिल हो जा रहे हैं, और जिनको डर नहीं है वो डट के खड़े हैं। जैसे बिहार में है तेजस्वी जी सीना तान के खड़े हैं, झारखंड में चल जाइए हमारे हेमंत भाई को, हेमंत पटेल
बताइए।
जी। तो क्षेत्रीय पार्टी में जैसे झारखंड के हेमंत सोरेन जी को आवाज़ दबाने के लिए सीबीआई के द्वारा ईडी भेजकर उनको अरेस्टिंग कर लिया गया। अभी तक नहीं बताया गया कि उन्होंने किया क्या। जब पता चल जा रहा है कि किया, उसको जनता के बीच में उजागर करे। इसलिए क्षेत्रीय पार्टी को ये आवाज़ दबाने के लिए मतलब हर हथकंडा अपना रहे हैं। बीजेपी ने शुरू से ही झूठ बोला, जनता को ठगा। नौजवान किसान, अभी किसान गोलियां खा रहे हैं बॉर्डर पर, लग रहा है कि लड़ाई है, विपक्ष पार्टी है, आरएसएस के आ, उसमें लोग हैं और वर्दी पहन के गोलियां चला रहे हैं किसान के ऊपर। तो कहीं ना कहीं सबको ठगने का काम किया, एक भी नौ साल में एक भी वादा नहीं पूरा किया और जनता के बीच में अभी झूठ के रिमर फैला रहे हैं कि विपक्षी एक कर रहे हैं, वो कर रहे हैं। तो हम आम आदमी पार्टी arvind kejriwal जी के सच्चे सिपाही हैं, हम लोग डरने वाले नहीं हैं। वो एक arvind kejriwal जी को, एक मनीष सिसोदिया जी को, एक हमारे सिर संजय सिंह जी को जेल में करेंगे तो हम लोग एक एक बदले सौ सौ arvind kejriwal, सौ सौ मनीष सिसोदिया जी, सौ सौ संजय जी, हम लोग एकदम उभर खड़े होंगे। और जिस दिन अगर जिस दिन arvind kejriwal जी हमारे जेल में चले गए, इनको बेबुनियाद फंसा के जेल में भेज देगी, उस दिन पूरा हिंदुस्तान में राजनीतिक भूचाल आ जाएगा। पूरा देश के जनता एकदम बखूबी जान चुकी है कि नहीं ये अरविंद, इनको सिर्फ डर है तो एक पार्टी सिर्फ आम आदमी पार्टी से डर है और आम आदमी पार्टी के सारे हमारे नेताओं को पकड़ पकड़ के जेल में बंद कर रहे हैं। इसलिए हम लोग घबराने की कोई बात नहीं, हम लोग घबराए नहीं, मजबूती में 2024 में चुनाव लड़ेंगे और जीतेंगे और 2024 में इनको जनता उखाड़ के फेंकेगी।